तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका शेफ Sanjay singhania. आज आपके लेके हूं मसाला चिकन। तो ऐसा चिकन बनाएं कि सूखा ही आप खा जाएं। तो देख सकते हैं कितना लटपटा और बेहतरीन ये हमारा चिकन बना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये हमारा आधा किलो चिकन है। तो चिकन को हम करेंगे पहले मैरिनेट। चिकन को पहले अच्छे से साफ़ कर लीजिए। तो इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट। ये हमारा पेस्ट नहीं है, इसको दरदरा बोलते हैं। तो उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा और हरी मिर्ची, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हैंकड़ दही। दही आप नॉर्मल भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे देगी मिर्च। देगी मिर्च आप अपने हिसाब से डालें। उसके बाद डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। फिर डालेंगे इसमें लाल मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर। अब इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद इस चिकन को हम कम से कम 20 से 25 मिनट हम इसको रख देंगे ढककर। तो आप एक बार ज़रूर ये तरीका आजमा के देखें, बहुत बेहतरीन चिकन बनता है। तो ये हमारा आधा घंटे इसको हम रख देंगे। तब तक हम ये हमारा टमाटर है, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो दो टमाटर दो प्याज हैं। तो सबसे पहले हम डालेंगे कढ़ाई में ये हमारे खड़े मसाले हैं, थोड़ा सा ब्राउन होंगे। जैसे ब्राउन होंगे इसमें डालेंगे हम प्याज। और दोस्तों प्याज को बिल्कुल लाल करना है, आपने चिट्टा नहीं रखना है। अगर चिकन में बेहतरीन खाना है तो आपने तो देख सकते चिकन बिल्कुल हमारा लाल है। तो अब इसमें ऐड करेंगे देगी मिर्च। देगी मिर्च से क्या होता है कि चिकन को कलर बहुत अच्छा आता है। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट। फिर इसको थोड़ा सा करेंगे रोस्ट। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे चिकन। अब चिकन को इसको कम से कम हम आधा घंटा से ऊपर भूनेंगे इसको। और इसमें पानी तो बिल्कुल नहीं ऐड करना अभी आपने। पहले आप ऐसे भुनें, उसके बाद इसको थोड़ा सा हम ढक देंगे। तो ये चिकन जैसे भुनता जाएगा थोड़ा थोड़ा और ये पानी छड़ेगा। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा चिकन मसाला। तो ये हमारा है चिकन मसाला एम डी एच का।
उसके बाद इसको थोड़ा सा और भूनेंगे हम। बहुत बेहतरीन रेसिपी है और चिकन तो भूनते भूनते ही पक जाता है। इसके बाद इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हम पानी। थोड़ा सा ऐड किया था पानी और ढक दिया था। देख सकते हैं चिकन हमारा बिल्कुल मसाला चिकन रगड़ा बनकर रेडी है। तो आप इसको बटर नान या सूखा आप कैसे भी खा सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Bye bye.